पेट विकार का मांसी कनेक्शन है इसके बारे में मैंने मेरे विडियो में काफी बार बोला हुआ है कि पेट विकार का मांसी कनेक्शन क्या होता है आज मैं आपको आताने वाला हूँ कुछ केस्टेडिस जिसमें एकदम क्लियरली शावित होता है कि पेट विकार का मांसी कनेक्शन है तो आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दिपग केड़कर मैं मनोविकार सेक्ष्रोग सम्मों तता है विसन मुक्दी तग्य हूँ महाराष्ट में अकुला मुंबई पुने नागपूर यहां मारे हॉस्पिटल्स है जहां मनोविकार दता है विसनी लोगों को भरती करते है एक पभी पास में लडगा पा उसकी उमर है 17-18 साल की है करीब करीब और 12 में है उसको मेडिकल कॉले उसको में लेने के प्रवेश्ट लेने का है और वह एक टिपिकल पेट विकार लेके आया कि बढ़िए 7 से 12 उसकी त्यूशन रहती है रोज सुब अभी वह नीट की तैयर करने के लिए आकुला में स्पेशलिया हुआ है साथ से बारा उसके ट्यूशन रहती है और साथ सेवारा तुस्जन रहती है तरक उसको कुछ नहें Гोगा है बारेवजे भगते और बारा जनाता है वह जाता है ट्सक्राइब कारण हो तो किलियर कड़े उसके दिमाग में सारे लेश्चा में कुछ करनेक्ष यह धी दूरा एक लड़का आया सब उलटन उसका यह था कि घर में जब रहता है कर नहीं कूछ प्रॉब्लम नहीं ही जैसा ही तुर्कigos कि टूशन जाता है और टूशन जाने के बाद में वह उसको बार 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 फिलिंक होदे ऑןी कि लाट इन ऐसे और उसको बीच-बीच में जाना परता है फिर टीचर उसको डाक टे है और फिर उसको अकवड भी होता है अच्छा भी दिखता नहीं है कि बार-बार मतलब कैसा कितने बार जाएंगा ये ट्यूशन के बीच में पर कॉंसेंट्रेशन भी नहीं होता पड़ाई में और वह आया कि अभी क्या करना और बस में कोई रुकाएंगा नाब अभी वो आयाता मुझे मुझे पुना जाना है अभी आखोला से उसको पुना जाने का है तो कमसे कम लगते 12 हट एब बारा घांडे आज्ज को भैस बआस बैठने के तुना बाद उसको ऐस compet zwei क South बार-बार बweise चलोने पहले जाके आएंगा और उसको बस में बार-बार वो अशिंद झांन hypoc無rir लग गई है है ल班 ठीकानी बैने उसका बार-बार बढ़र लग रहा है और फिर उसको नीद भी नहीं आतीा बोरा बस में रूखेस कर रहा है को कुछ गूलियां खाते रहता है पर औरस तो हो जाएंगे तो फिर को फच से जाके आजाइएगा तो फिर वह बस से प्रवास करना ही डालता है तो यह सब है कि अजलने तो लिएटियन को लगती नहीं कुछ नहीं नैकि इसाना यह बरान टोईलेट जाना ऐसके वज़ेसे हो सकता तो यह फिर करने बारबार विचार नहीं को टो वह चर रहाएं याख़िन की ऐसका सब्सक्राइब खोड़ारों से लिए पर दिमाग में कंडिशनिंग बढ़ घाया है एक बार कंडिशनिंग हो गया कि वह सीचोईशन और लेटरिन आना या वह सीचोईशन लेटरिन नहीं आना और उसके वज़े से यह होता है उसके लिए behavior therapy है psychotherapy हम hypnosis करते है कुछ medicines भी देते हैं कि जिसके वज़े से उसका tension कम हो जाएगा और उसके वज़े से वह अच्छा हो सकता है उसको यह पता चलता है कि नहीं मेरे को बार-बार विचार आ रहे है सिर्फ विचार रहे है एक्चुली तो लगती नहीं 25 बार लेटरिन एक्चुली जब जाता है समझो बस रुक के तो कोई ट्राइलेट लगती नहीं है तो यह सिर्फ विचार है जब उसको प्रेजेंट कर देते कि यह internal अंदर अंतरमन में सबकॉंशस मैंड में यह विचार आते रहते है यह automatic विचार है एक्चुली वह action में होंगा नहीं एक्चुली आपने देखा है जाके बार बार एक्चुली एक्टरिन तो होती नहीं है उसको जब प्रेजेंट करेंगे कि विचार है उसको ऐसा acknowledge करो और जब आप आपकी विचारों को देखें तो वो लड़का अच्छा होता है इस तरह से मैंने सबको counseling किया अभी counseling उनका चालोया तो उनको 95% में अराम उनको आठ गया और काफी है एक्चह हो अच्छे हो रहे हो होताए गया है कि हमारे बास में आते नहीं क्योंकि ऐसा होता है कि psychiatrist भॉलात हो थो नहीं कि आप मेरे पा गुष तालते हैं ट्रम आंसे की sih जहां आपको बहुत अन वो भी हो सकता है। वो इरिटेबल वावेल ड्यू टेंशन हो सकता है। वो बीमारी है। और इसका इलाज बेर थेपी, साइको थेपी, मेडिसिन से हो सकता है। आपके परिजित ऐसे काफी सारे लोग होंगे उनको वीडियो जरूर शेयर करो। आपके WhatsApp ग्रूप के ओपर, Facebook ग्रूप के ओपर शेयर करो। ताकि जारे स्यादा लोग उनको इसकी मतलब जानकरे हो जाएंगी और लोग उसमें अच्छे हो जाएंगी उनका हिलाज हो अवर जाएंगाव। थारे लोग हो। तो आपके ओर में जाएंगाव। तहु कहुंआ हो।